हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका एक बार फिट से मेरे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों यूट्यूब के स्लेर्णिंग प्रेटफॉर्म पर आज मैं आपके लिए एकनोमिक्स के बहुत ही महत्पून कोशन लेकर आया हूं दोस्तों यह जो कोशन है एकनोमिक्स के यह session आपके लिए लेकर आया हूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारे आज के पहले प्रस्ण से हमारा आज का पहला के सारुजनिक वीत्रण पढ़नाली से विठ्रित अनाज इन्ञार पर मूले बढ़ाने का उद्देश चैनल कजह हैं सबस्तम इसमें किर नियूए क्य के दवरान हुआ था यहां पर इसको व्यापक विस्तार किया गया था दोस्तों इसका जो उद्देश्य रहता है वो है कि इस योजना में जितने मीं सेटी सबसीडी होती है उसका भार कम हो ठीक है इसका लोड क्या हो किसान पर या गरीब परिवारों पर कम मिले इसका माध्यम से सरकार गरीब परिवारों को उचित मुल्लों पर खाद्यान उपलब दिकराती है तो हमारे प्रशन का सहित्तर हो जाएगा option C ठीक है अगला प्रशन देखते हैं राष्ट्रिय बागवानी मिशन का उदेश इन में से क्या नहीं है तो दोस्तों राष्ट्रिय बागवानी मिशन दोस्तों सबसे पहले किसकी प्राडम यानि किसकी शुरुवात कब हुई थी तो दोस्तों इसकी जो शुरुवात होती है राश्ट्री बागवानी मिशन की दो हजार पांच शेके दोरान होती है ठीक है दो हजार पांच शेके दोरान होती है और इसमें जो उद्देश्ये क्या क्या है दोस्तों इसके जो उद्देश्ये वो है बागवानी शेत्र की समग व्रद्धी करना किसानों की आय में व्रद्धी करना सस्यस्तर परबंद करना ठीक है और साथ ही साथ दोस्तों जो बागवानी उत्पादन किसान हैं उनकी आय और पोषण में पोषण की सुरक्षा में व्रद्धी करना ठीक है दोस्तों ये इसके कुछ प्रमुक उद्देश् नहीं है जोस्तों 25-6 के बीच में अगर हम देखें तो उससमें दस्वीं पंच वर्षी योजना चल लए थी ठीक है तो यानिकी दस्वीं पंच वर्षी योजना के दोरान ये जो है लागू किया गया तर आश्ट्री भागवानी मिशन चलिए अगला परसन देखते हैं किस पंच वर्षी योजना ने में किर्सी छेत्र ने रणात्मक व्रद्धी प्रदर्शित की थी तो दोस्तों यह जो योजना थी वो थी तीसरी पंच वर्षी योजना का जो समय है वो 1961 से 66 के बीच में है और 61 से 66 के बीच में अधी हम देखें तो 1962 में चीन के साथ हमारा युद्ध हो जाता है और 1965 में पाकिस्तान के साथ हमारा युद्ध हो जाता है दो तो इसमें युद्ध हो गए और तीसरा इसी समय दोस्तों भारत में बहुत बड़ा अकाल भी देखते था ठीक है और अकाल ने हमारे किर्सी चेत्र को इसमें और पीछे कर दिया तो दोस्तों इसमें हमने माइनस वन परसेंट की जो थी वरद्धी देखी किर्सी के छेत्र में तो इसका सही उत्र हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए यदि पुछेगा कि कितने की नकालात में वरद्धी हुई थी तो वो हुई थी माइनस वन परसेंट की ठीक है चलिए अगला प्रसन देखते हैं आ चुका हूँ आपको ठीक है दो जार पांच छे में इसकी सुरुवात होती है राष्ट्री भागवानी मिशन की ठीक है और इस योजना का दोस्तों जो देश्च था वही था भागवानी छेत्र का समगर विकास करना और इसके उत्पादन को बढ़ाना भागवानी के ठीक करना है ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों इसकी शुरुवात कब होती है दोस्तों इसकी शुरुवात 2018-19 में बजट के दोरान होती है जब 2018-19 का बजट आता है और आलू, टमाटर और प्याज इनकी कीमतों को इस्थी रखने है तू ऑपरेशन की शुरुवात की गई थी दोस्तों इसका उदेश्यता कि किसानों को उनकी उपच की सही कीमत प्राप्त हो और उपभोगताओं को भी उप्युक्त कीमत पर यह उत्पाद प्राप्त हो ठीक है इसके दोस्तों 500 क्रोड का बजट में प्रावधान भी किया गया था अलक्सी यह operation green के तहody अगला प्रशन देखते हैं परदHAN मंत्री किसान संपदा योजना किसे संबंदीत है ठीक दोस्तों यह किर्सी शेत्र से संबंदीत है option A, इसका सही उत्र हो जाएगा ठीक, अगला प्रशन देखते हैं राष्टी किसान आयोग का गठन कब हुआ था तो दोस्तों, राष्टी किसान आयोग का गठन जो हुआ था, वो हुआ था 2004 में option C, इसका सही आंसर हो जाएगा किसके ध्यक्षता में हुआ था का जनक कहा जाता है, विश्व में नॉर्मन ई बॉल लोग को हम हरित्क्रान्ती का जनक बोलते हैं ठीक है भारत में MS स्वामीनाथन को कहा जाता है चलिए अगला प्रशन देखते हैं वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उध्योग के इंद्र है तो दोस्तों सबसे बड़ा वस्त्र उध्योग के इंद्र है हमारा मुंबई ठीक है यहां सबसे ज़्यादा कपड़ा मिले हैं कपड़ा मिले हैं दोस्तों सबसे ज़्यादा कहां पर हैं मुंबई में है यहीं से दोस्तों यूरोपेन देशों को पश्चिमी एशियाई देशों को और अफ्रीकन देशों को जो कपड़ा है वो एक्सपोर्ट किया जाता है मुंबई से दोस्तों मुंबई को भालत के सूती बस्तर उध्यों की राजधानी भी कहा जाता है अगला प्रशन देखते हैं स्वतंत्र भारत की पर्थम और धोगिक निती की घोषणा कब की गई थी तो दोस्तों यह जो घोषणा की गई थी यह की गई थी 6 अप्रेल 1948 यह आप डेट याद रखेंगे 6 अप्रेल 1948 को और उस्ते में जो ध्योग मंत्री थे वो थे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जी इन ही के द्वारा यह गोषणा की गई थी और इसी निती ने अगले आने वाले जो वर्षण में थे भारत की मिश्रित अर्थेवस्ता के लक्षों का भी निर्धारित कर दिया था ठीक चलिए अगला प्रस्न देखते हैं भारती हीरा संस्थान कहां स्थीत है तो दोस्तों भारती हीरा संस्थान जो है वो सूरत में स्थीत है सूरत दोस्तों का पड़ता है गुजरात में यह आपको पता होगा नर्मदर नदी के तर्ट पर है सूरत ठीक और दोस्तों जो भारती हीरा संस्थान है सूरत में इस किस्थापना 1978 में हुई ये भी आप याद रख लेना अगला प्रश्न है बिलाई स्टील सहयंत्र किस परकार का उपकरम है दोस्तों यह एक सावजनिक उपकरम है ठीक है और बिलाई कहां पर है दोस्तों 36 गड़ में है किसके सहयोक से स्थापना हुई थी तो दोस्तों इसकी स्थापना हमने की थी पहली पंच वर्षी यूजना के दौरान इसकी स्थापना हुई थी ठीक है चली आगला प्रश्न देखते हैं स्वरी 51 से 56 पहली थी ठीक है 55 में इसकी स्थापना हुई थी हाँ दोस्तों 55 में इसकी स्थापना हुई थी ठीक है तो पहली पंच वर्षी यूजना के दौरान नहीं इसके स्थापना की गई थी ठीक है और सारुजनिक छित्र का भारत का पहला इस्पात सही अंत्र है कि चलिए अगला प्रसंद देखते हैं राश्ट्रिय निवेश कोस के संबंद में इन निखित में से कौन सा कथन सत्ते हैं तो दोस्तों जो NIF है यानि कि National Investment Fund इसमें सारुजनिक उपकर्मों के विनिवेश से प्राप्थ होने वाली राशी रखी जाती है तो Option C हमारा जो है वो सही उत्तर हो जाएगा ठीक है और दोस्तों इस कोस के अंत्रकत क्या है जो अलक्षित राशी है उसका 75 प्रतिशत शिक्षा स्वास्थे और समाजी विकास जैसे छेतरों पर खर्च किया जाता है तथा 25 प्रतिशत राशी जो है वो सारुजनिक छेतर क कायू में निवे शेतु खर्च की जाती है चलिए अगला प्रसंद देखते हैं भारत में महारतन कंपनियों की संख्या कितनी है तो दोस्तों अगर मैं वर्तमान की बात करूँ तो वर्तमान में लगभग 12 जो कंपनिया है वो महारतन है 14 दोस्तों इसमें से नवरतन है ये भ परिवहन उध्योग शामिल नहीं है तो दोस्तों अर्थव्यस्ता के कोर्चेत्र कंतर का जो है हमारा वो परिवहन उध्योग शामिल नहीं है अब दोस्तों कोर्चेत्र क्या होते हैं तो दोस्तों कोर्चेत्र को हम आधारभूत उध्योग भी बोलते हैं ठीक है जो ऐसे उ उध्योग ठीक है रिफाइनरी उध्योग सीमेंट उध्योग यह सारे शामिल किया जाते हैं ठीक तो यह हमारा हो जाएगा कुश्चन के साब से अब्सप्राइटन देखते हैं 15 वितायोग का ध्यक्ष्ष्ष कौन है तो दोस्तों इंप्रेंट प्रसनी है 15 वितायोग के ध्यक्ष्ष्षי है एनके सिंव ठीक है कौन है एनके सिंव ओपेसं ड़ी इसका सही आंसर हो जाएगा ये 2026 तक है ठीक है और जो वित्तायोग होता है इसका काम क्या होता है दोस्तों इसका काम होता है केंद्र और राज्यो के भी टेक्स का वित्रण करना ठीक है ये इसका प्रमुकार होता है अगला है वेट पहली बार कहां लागू किया गया था तो दोस्तों विश्व की अगर ह 2005 में लेकिन एक जुलाई 2017 से, एक जुलाई चुंकि 2017 से हमने GST को लागू कर दिया, तो GST ने इसको क्या कर दिया, हटा दिया, प्रतिस्थापित कर दिया, ठीक है, तो GST जो है वो वेट के स्थान पर आ चुका है, GST दोस्तों एक अपर टेक्ष कर है, जो की 17 इंडारेक्ट को समाप्त करके लाया गया है, ठीक, चलिए, अगला प्रस्थन देखते हैं, कौन सा निकाय यह निर्धारित करता है, कि संग के कर्मे राज्य का हिस्सा किस प्रकार का होगा, दोस्तों भी पीछे बताया था, मैंने, यह कौन निर्धारित करता है, वित्तायोग, ओप्शन यह इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, और वित्तायोग दोस्तों भारती सम्मिधान के अनुच्छे 280 के अंतरगत आता है, यह भी आपको पता होन चाहिए, अगला प्रस्थन है, अपरत्यक्ष करकी प्रकरती कैसी होती है, तो दोस्तों अपरत्यक्ष करकी जो प्रकरती ह होती है, वो प्रतिगामी होती है, ठीक है, इसको बोलते हैं दोस्तों, रिग्रेसिव, इसको प्रतिगामी क्यों कहते हैं, ठीक है दोस्तों, क्योंकि इस प्रकार के जो टेक्स होते हैं, दोस्तों अप्रतेक्ष टेक्स, यह गरीब और अमीर दोनों पर एक समान रहते हैं, इसलिए इसे हम प्रतिगामी करके रूप में जानते हैं, जैसे आप अगर मैं बात करूँ, सर्विस टेक्स की, दोस्तों, अगर हम किसी थेटर पर मुवी देखने गए, ठीक है, तो उस मुवी का जो टिकट होता है, उसमें जो हमसे टेक्स लिया जाएगा, मुरंजन टेक्स, वो जहाए, दोस्तों, कोई गरीब देके, चाहे कोई अमीर देके, सबसे बराबर का टेक्स लिया जाएगा, ठीक है, इसी परकार से जब हम किसी होटल पर खाना खाने जाते हैं, तो वहाँ पर हम देखते हैं, कि हमसे चाहे कोई भी व्यक्ति, कितना भी अमीर क्यों ना हो, ठीक है, सबसे बराबर टेक्स लिया जाता है, इसलिए ऐसे टेक्स को हम प्रतिगामी टेक्स बोलते हैं, जबकि जो प्रतेक्ष कर होते हैं, वो अमीर और गरीब के बीच में अंतर को भी व्यक्त करते हैं, और प्रतेक्ष टेक्स जैसे कि हमारी आय पर लगता है, तो आय मे प्रस्न देखते हैं भारत में बीमा छेत्र किसके द्वारा नियमित किया जाता है तो दोस्तों बीमा छेत्र नियमित किया जाता है IRDA के द्वारा option is का सही answer हो जाएगा IRDA दोस्तों क्या होता है तो इसकी full form होती है insurance regulatory and development authority इसकी स्थापना दोस्तों 1999 में हुई थी ठीक है अगला प्रस्न देखते हैं दोस्तों ये last question है आज का ठीक है और इसमें क्या है कि G20 समूं 20 बड़ी अर्थवस्थाओं से मिलकर बना है इसे किसके द्वारा प्रतिनिदेत्व परदान किया जाता है तो दोस्तों इसमें जो प्रतिनिदेत्व करते हैं वो राज्यों के प्रमुख करते हैं ठीक है इसका सही उत्तर हो जाएगा option D दोस्तों G20 की जो 2023 की बैठक है ठीक है ये भारत के नई दिल्ली में हो रही है ठीक है भारत में कहा है नई दिल्ली में ठीक है ये भी आपको याद रखना है और इसमें दोस्तों इसी बार 2023 में अफ्रिकन संग भी किसमें सामिल हो गया है दोस्तों अफ्रिकन संग के अंतरगत दोस्तों ये पशपन देशो का एक संग है ठीक है और ये संग जो है अब किसमें सामिल हो गया जी 20 में तो अब ये हो जागा दोस्तों G21 ठीक है और इसके बाद दोस्तों अगर हम देखें तो G20 की 2024 की जो अगल रखनी तो आई होप दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर और कमेंट्स जरू करें आगे की दोस्तों हम स्टडी जाई रखेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद